मतलब कभी तो कुछ सच बोल लिया करो। वही हुआ जो पता था कि होने वाला है। बीजेपी और उसके कितने ही लोगों ने, न जाने कितने, अब मैं किसका एक एक करके नाम बताऊं, फर्जी Toolkit शेयर कर लिया। न्यूज चैनल्स ने, इस गोदी मीडिया ने उस फर्जी Toolkit के नाम पर डिबेट्स कर ली, डिस्कशन कर ली और आप तक ये पहुंचा दिया कि जी ये Toolkit के ऊपर देखिए क्या क्या हो रहा है, Congress ने Toolkit शेयर किया। Congress लगातार बोलती रही कि ये फर्जी है, ये हमारा है ही नहीं। ऑल्ट न्यूज को इसके लिए काफी शुक्रिया अदा करना चाहिए कि ऑल्ट न्यूज ने ऐसी पड़ताल की है कि उसके बाद अब Twitter ने Sambit Patra के साथ ही और भी कई लोगों का, जिसमें शेफाली वैद्या भी है, और अभी धीरे धीरे मुझे लगता है प्रोसेस चलता रहेगा, इन सभी के ट्वीट्स को ManipulatedMedia घोषित कर दिया है। Sambit Patra, congratulations to you, you are the only person in this country जिसको अभी तक दो बार ManipulatedMedia का अवार्ड मिल चुका है Twitter से। एक बार पहले याद होगा आपको, केजरीवाल का एडिट कर करके वीडियो डाल दिया था, एक अभी फिर से। ये फर्जी है, फर्जी Toolkit आपको दिखाया गया, फर्जी Toolkit के नाम पे इतनी देर आपके सामने बहस कर ली, उतनी देर न जाने कितने एक अच्छे टॉपिक पर जो कि समझदारी वाला टॉपिक हो सकता था, आप लोगों के काम आ सकता था, उस पर बहस कर सकता था गोदी मीडिया, लेकिन नहीं, स्क्रिप्ट तो ऊपर से आती है। Toolkit के ऊपर कर लिया जो Toolkit है ही नहीं, जो था ही नहीं, जो फर्जी था। और आप सोचिए कि ये कैसी पार्टी है, मतलब झूठ के नाम पर कैसे भी कुछ भी करते हैं ये लोग। मतलब कभी तो तुम लोग कुछ तो सही कर लिया करो। हर समय फर्जीवाड़ा, हर चीज में फर्जीवाड़ा। देख के पता चल रहा था Toolkit में, उसके तो फॉन्ट ही अलग थे, देख के पता चल रहा था किसी को भी, लेकिन ठीक है, क्योंकि Congress जो है उसने कह दिया है, कंप्लेंट तो पहले ही फाइल की थी और अब उन्होंने ये भी कह दिया है doctor Sambit, doctored Sambit Patra be ready to come to the court, क्योंकि अब ये बहुत हो गया है। फेक न्यूज और Twitter ने बहुत अच्छा स्टैंड लिया, because Twitter is not WhatsApp, और उसको व्हाट्सएप बनने भी नहीं देना है। कोई भी फर्जीवाड़ा वहां पर चलता रहेगा क्या? ये देखिए Sambit Patra के ट्वीट को मैनिपुलेटेड ट्वीट घोषित कर दिया, शेफाली वैद्या को कर दिया, और अभी और जितने लोगों ने इसको ट्वीट किया था सेम डॉक्यूमेंट, उन सब के लिए अब अपील की जा रही है, इन सब के ट्वीट्स को ManipulatedMedia मार्क किया जाए, और इसी वजह से ManipulatedMedia अब ट्रेंड भी कर रहा है Twitter पर।
Everything is all farce when it comes from you. आपकी पार्टी और आप ही के लोग उसको शेयर करने लग जाते हैं। मतलब कभी आप बता दीजिए कोई ऐसी चीज जो कि सच निकल के आई हो। Everything is just false. ये क्या मतलब है? और आप हमेशा गलत खबरें अपने गोदी मीडिया के थ्रू लोगों तक पहुंचाते हैं। Even even there should be a system of marking manipulated media even to this godi media also. इन लोगों ने जितनी चीजें, जितनी भी इन लोगों ने डिबेट्स चलाई हैं, I would really appeal to Twitter, because इनकी डिबेट के वो पोर्शंस Twitter पर हैं, इनकी डिबेट के उन पोर्शंस पर ManipulatedMedia अब मार्क कर देना चाहिए। They should not be allowed to do something like this. आपको किसी चीज के बारे में पता नहीं होता है, आप किसी भी चीज के ऊपर बहस करते हैं, और जब उसको जिसके ऊपर आरोप लगा है वो लगातार बोल रहे हैं कि ये फर्जी है, आपने उसको क्रॉस चेक नहीं किया। ऑल्ट न्यूज ने जो छानबीन, जो पड़ताल की, क्या ये काम न्यूज चैनल्स का नहीं होना चाहिए था? Why do we need you know alternate platforms like Alt News because media is not doing its job. अगर गोदी मीडिया अपना काम सही से कर रहा होता ना, पहले तो बात है कि उसको फिर हम गोदी मीडिया ही नहीं बोलते, और गोदी मीडिया अपना काम सही से कर रहा होता तो ये ऑल्ट न्यूज़ जैसे प्लेटफॉर्म्स की ज़रूरत नहीं थी, या मेरे प्लेटफॉर्म की भी ज़रूरत नहीं थी आप तक कोई बात ऐसी पहुंचाने की, क्योंकि हमें पता है गोदी मीडिया आपको ये सब चीज़ें दिखाई नहीं रहा है। बैठ के बस अंधाधुंध उसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं, वहां पर बैठ के मेकअप लगा के सारे एंकर्स बैठ जाते हैं, ये नहीं कि उसके ऊपर थोड़ी सी पड़ताल कर लें खुद से, जो कि ऑल्ट न्यूज़ ने काम किया है। आप लोगों की फंडिंग से चलने वाले, आप लोगों के कंट्रीब्यूशन, योगदान से चलने वाले ऐसे प्लेटफॉर्म्स बेहतर जर्नलिज्म कर रहे हैं than these godi media people. And then you it's it's high time that you decide today whether you want to watch them और नॉट. आपको उनको देखना ही नहीं चाहिए। आप अपने टेलीविजन चैनल्स बिल्कुल बंद कर दीजिए, न्यूज़ चैनल्स हटा दीजिए, या आपको सिर्फ झूठ परोस रहे हैं और एक पार्टी के कहने पर स्क्रिप्ट आती है, दिन भर इनका एजेंडा अपने चैनल पर डिबेट शोज के नाम पर चलना शुरू हो जाता है। मैं I am fuming right now thinking that how can they conduct a debate on something which is completely फर्जीवाड़ा। एक फर्जीवाड़े के ऊपर इन लोगों ने इतनी देर पूरा दिन आपके सामने डिस्कशन किया, Toolkit Toolkit बोल बोल के। It's high time that you ask for accountability from these godi media, from these news channels. ये काम इनका होना था। पहले इसके ऊपर डिस्कशन करने से पहले आपको छानबीन करनी चाहिए थी, पड़ताल करनी चाहिए थी, पर वो तो आपको करनी नहीं है, क्योंकि किसी एक का एजेंडा आपको चलाना है। This is high time guys, take a stand now please.